मकर संक्रांति से जुड़ी हुई सभी बातों की जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी, कृपया करके इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। मकर संक्रांति हिंदुओं का प्रमुख पर्व होता है। पौष मास में जब सूर्य मकर राशि में प्रवेश करता है, तब ये पर्व मनाया जाता है। इस साल मकर संक्रांति 15 जनवरी को मनाया जाएगा। मकर संक्रांति से ही ऋतु परिवर्तन भी होने लगता है। इस दिन स्नान और दान पुण्य जैसे कार्यों का विशेष महत्व माना जाता है। मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी बनाने और खाने का खास महत्व होता है। इसी कारण इस पर्व को कई जगहों पर खिचड़ी का पर्व भी कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि इसी त्योहार पर सूर्य देव अपने पुत्र शनि से मिलने के लिए आते हैं। सूर्य और शनि का संबंध इस पर्व से होने के कारण ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। आमतौर पर शुक्र का उदय भी लगभग इसी समय होता है, इसलिए यहाँ से शुभ कार्यों की शुरुआत होती है। मकर संक्रांति का शुभ मुहूर्त। उदयातिथि के अनुसार मकर संक्रांति इस बार 15 जनवरी 2024 को मनाई जाएगी। इस दिन सूर्य रात दो बजकर चौवन मिनट पर मकर राशि में प्रवेश करेंगे। मकर संक्रांति पुण्यकाल सुबह शून्य सात बजकर पंद्रह मिनट से शाम शून्य छह बजकर इक्कीस मिनट तक। मकर संक्रांति महापुण्यकाल सुबह शून्य सात बजकर पंद्रह मिनट से सुबह शून्य नौ बजकर शून्य छह मिनट तक। मकर संक्रांति शुभ संयोग 15 जनवरी 2024 को मकर संक्रांति पर 77 सालों के बाद वरियान योग और रवि योग का संयोग बन रहा है। इस दिन बुध और मंगल भी एक ही राशि धनु में विराजमान रहेंगे। वरियान योग 15 जनवरी को ये योग प्रातः दो बजकर चालीस मिनट से लेकर रात ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। रवि योग 15 जनवरी को सुबह शून्य सात बजकर पंद्रह मिनट से लेकर सुबह शून्य आठ बजकर शून्य सात मिनट तक रहेगा। सोमवार पाँच साल बाद मकर संक्रांति सोमवार के दिन पड़ रही है। ऐसे में सूर्य संग शिव का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। मकर संक्रांति पूजन विधि। इस दिन प्रातःकाल स्नान कर लोटे में लाल फूल और अक्षत डालकर सूर्य को अर्घ्य दें। सूर्य के बीज मंत्र का जाप करें। श्रीमद् भागवत के एक अध्याय का पाठ करें या गीता का पाठ करें। नए अन्न, कंबल, तिल और घी का दान करें। भोजन में नए अन्न की खिचड़ी बनाएं। भोजन भगवान को समर्पित करके प्रसाद रूप से ग्रहण करें। संध्या काल में अन्न का सेवन न करें। इस दिन किसी गरीब व्यक्ति को बर्तन समेत तिल का दान करने से शनि से जुड़ी हर पीड़ा से मुक्ति मिलती है। मकर संक्रांति के दिन करें ये खास उपाय। एक, मकर संक्रांति के दिन स्नान करने के पानी में काले तिल डालें। तिल के पानी से स्नान करना बेहद ही शुभ माना जाता है। साथ ही ऐसा करने वाले व्यक्ति को रोग से मुक्ति मिलती है। दो, मकर संक्रांति के दिन स्नान के बाद सूर्य देव को जल अर्पित करें और सूर्य देव को चढ़ाए जाने वाले जल में तिल अवश्य डालें। ऐसा करने से इंसान की बंद किस्मत के दरवाजे खुलते हैं। तीन, इस दिन कंबल, गर्म कपड़े, घी, दाल चावल की खिचड़ी और तिल का दान करने से गलती से भी हुए पापों से मुक्ति मिलती है और जीवन में सुख समृद्धि आती है। चार, इस दिन पितरों की शांति के लिए जल देते समय उसमें तिल अवश्य डालें।
ऐसा करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। पाँच, अगर आर्थिक रूप से कोई समस्या आ रही है तो इस दिन घर में सूर्य यंत्र की स्थापना करें और सूर्य मंत्र का 501 बार जाप करें। छः, कुंडली में मौजूद किसी भी तरह का सूर्य दोष को कम करने के लिए तांबे का सिक्का या तांबे का चौकोर टुकड़ा बहते जल में प्रवाहित करें। मकर संक्रांति पर किन चीज़ों का करें दान? एक, तिल। मकर संक्रांति पर तिल का दान करना शुभ माना जाता है। तिल का दान करने से शनि देव प्रसन्न होते हैं। दो, खिचड़ी। मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी खाना जितना शुभ है उतना ही शुभ इसका दान करना भी माना जाता है। तीन, गुड़। इस दिन गुड़ का दान करना भी शुभ होता है। गुड़ का दान करने से सूर्य देव की कृपा प्राप्त होती है। चार, तेल। इस दिन तेल दान करना शुभ होता है। ऐसा करने से शनि देव का आशीर्वाद मिलता है। पाँच, अनाज। मकर संक्रांति के दिन पांच तरह के अनाज दान करने से हर तरह की मनोकामना पूरी होती है। छः, रेवड़ी। मकर संक्रांति के दिन रेवड़ी का भी दान करना भी शुभ माना जाता है। सात, कंबल। इस दिन कंबल का दान करना शुभ होता है। इससे राहु और शनि शांत होते हैं। आप लोग वीडियो देख लेते हैं पर वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, कृपया करके वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।